नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel perfect study GS में। दोस्तों आज हम लेकर आए हैं बिहार एसआई प्री और इन्फोर्समेंट एसआई प्री, यानी कि दोनों के लिए सेम ही सिलेबस है, तो उसके लिए मैं प्रैक्टिस सेट लेकर आया हूँ। आज प्रैक्टिस सेट नंबर थ्री है। इससे पहले हम दो प्रैक्टिस सेट करा चुके हैं, आपने अगर नहीं देखा है तो मेरे प्लेलिस्ट में जाकर उसे देख सकते हैं। दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, इसको सब्सक्राइब कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा इसे लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें फेसबुक, व्हाट्सअप और टेलीग्राम के माध्यम से, और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें, क्योंकि जो भी मैं वीडियो डालूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको पहले प्राप्त होगा। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि आप पूरा वीडियो देखिएगा और आप बनाइएगा और बताइएगा कि आपका कितना नंबर आ रहा है। कमेंट सेक्शन में बताइएगा, कम से कम आप लोग इसमें सत्तर प्लस मंगाइए। और दोस्तों अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए, क्वेश्चन का पीडीएफ अगर आपको लेना है, तो आप मेरे Telegram channel perfect study GS, जो कि हम डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक डाल देंगे, आप वहां पे जा कर के इसका पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। आपको पीडीएफ यह एक दिन बाद में मिलेगा, यानी कि आज वीडियो अगर आपको हम डाल रहे हैं तो एक दिन बाद आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। आज का पहला क्वेश्चन हो जाएगा, वर्ष 2020 के लिए आईपीएल नीलामी में ऑस्ट्रेलियाई तेज गेंदबाज पैट कमिंस को सबसे अधिक कीमत 15.5 करोड़ में किस टीम ने खरीदा है? हम आपको तीन सेकंड का समय देंगे एक क्वेश्चन के लिए, आप कोशिश कीजिए इसको बनाने का। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि Kolkata Knight Riders. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, माइंड्स मास्टर्स शीर्ष पुस्तक के लेखक कौन है? माइंड मास्टर्स शीर्ष पुस्तक के लेखक कौन है? इसका राइट आंसर करना है। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, Viswanathan Anand. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, जी बीस शिखर सम्मेलन की मेजबानी करने वाला पहला अरब देश कौन है? जी बीस शिखर सम्मेलन की मेजबानी करने वाला पहला पहला अरब देश कौन है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सऊदी अरब। दोस्तों ये जो हम प्रैक्टिस सेट करा रहे हैं, यह प्लेटफॉर्म बुक जो अभी आया हुआ है, प्लेटफॉर्म बुक, उसका वॉल्यूम वन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, किस भारतीय बालू बालू कलाकार को प्रतिष्ठित इटालियन गोल्डन सेंट अवार्ड 2019 के लिए चुना गया है? किस भारतीय बालू कलाकार को प्रतिष्ठित इटालियन गोल्डन सेंट अवार्ड 2019 के लिए चुना गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C Sudarshan Patnaik. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, किस शैक्षणिक संस्थान की टीम द्वारा पहली बार इंडिया ब्रेन एटलस तैयार किया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A IIT Hyderabad. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, हैंड इन हैंड नामक संयुक्त प्रशिक्षण सैन्य अभ्यास का आयोजन भारत और किस देश के बीच संयुक्त रूप से किया जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी चीन। हैंड इन हैंड नामक संयुक्त प्रशिक्षण सैन्य अभ्यास का आयोजन भारत और किस देश के बीच संयुक्त रूप से किया जाता है? तो चीन के साथ किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, time person of the year 2019 किसे घोषित किया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D Greta Thunberg. Greta Thunberg को time person of the year 2019 के लिए घोषित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, चेंजिंग इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C Manmohan Singh. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, ह्यूमन स्पेस फ्लाइट सेंटर कहाँ स्थापित किया गया है? ह्यूमन स्पेस फ्लाइट सेंटर कहाँ स्थापित किया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D Bengaluru. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, यूएस मेलानिया ट्रंप की पहली महिला अनाधिकृत जीवनी the art of her deal, the art of her deal नामक पुस्तक के लेखक कौन है? यूएसए मेलानिया ट्रंप की पहली महिला की अधि अनाधिकृत जीवनी the art of her deal नामक पुस्तक के लेखक कौन है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B Mary Jordan. Next question देखते हैं। प्रवीण राव को हाल ही में भारत के किस उद्योग निकाय के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A NASSCOM. Praveen Rao को भारत के किस उद्योग निकाय के लिए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? तो नैसकॉम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किस प्रौद्योगिकी कंपनी ने कोरमो जॉब्स नाम का एक रोजगार एप्लीकेशन लॉन्च किया है? कोरमो जॉब्स नाम का एक रोजगार ऐप लॉन्च किया है किस प्रौद्योगिकी कंपनी ने? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D Google. Next question देखते हैं। निम्नलिखित में से किसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को टर्मिनस आधार पर निजी सचिव नियुक्त किया गया है?
इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D Hardik Satish Chandra Shah. Next question देखते हैं। मोहनजोदड़ो से प्राप्त पशु मुहर में निम्न में से कौन सा पशु नहीं पाया गया है? मोहनजोदड़ो से प्राप्त पशुपति मुहर में निम्न में से कौन सा पशु नहीं पाया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी शेर। मोहनजोदड़ो से प्राप्त मोहर पर पशुपति के दाएं बाएं ओर चरण में दो दो पशु बैठा हुआ है। गैंडा, हाथी, भैंस और बाघ तथा नीचे दो हिरन है। महायोगीश्वर की मूर्ति योग मुद्रा है। सर जॉन मार्शल ने इसे शिव का प्राचीनतम रूप माना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। कोशिश कीजिए आप लोग इसको। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि जैन मतावलंबी मानते हैं कि महावीर के पूर्व तेईस तीर्थकर थे, सही है। पार्श्वनाथ तेईसवें तीर्थकर थे, सही है। महावीर के निकटतम उत्तरवर्ती ऋषभ थे, ये गलत है, यानी कि ऑप्शन एक और दो सही है। जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थकर कौन थे? तो जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थकर जो थे वह महावीर स्वामी थे। और जैन धर्म के प्रथम तीर्थकर जो थे वह आपको ऋषभ देव थे। प्रथम तीर्थकर कौन थे? ऋषभ देव थे। और ऋग्वेद में ऋषभ देव और अरिष्टोनेमी का उल्लेख है। पार्श्वनाथ का जन्म जो हुआ था वह कहाँ हुआ था? तो काशी में हुआ था। पार्श्वनाथ कौन थे? तो तेईसवें तीर्थकर थे। पार्श्वनाथ का प्रतीक चिन्ह ऋजुपालिका सर्प है। पार्श्वनाथ का प्रतीक चिन्ह क्या है? तो सर्प है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, निम्न राजाओं पर विचार कीजिए। अजातशत्रु, बिंदुसार, प्रसेनजीत, इनमें से कौन बुद्ध के समकालीन थे? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एक और तीन, यानी कि अजातशत्रु और प्रसेनजीत जो थे वह बुद्ध के समकालीन थे। अजातशत्रु जो थे वह बिंबिसार के पुत्र थे। अजातशत्रु बज्जी संघ पर विजय प्राप्त किया। प्रसेनजीत महात्मा बुद्ध के परम मित्र थे, परम मित्र थे। महात्मा बुद्ध सबसे अधिक वास और उपदेश दिए हैं कहाँ? तो श्रावस्ती में दिए हैं। कहाँ दिए हैं? तो श्रावस्ती में दिया है। प्रसेनजीत जो थे वह कौशल के राजा थे। कहाँ के राजा थे प्रसेनजीत? तो कौशल के राजा थे। और कौशल की राजधानी ही थी श्रावस्ती। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मिलान करना है, एक ग्रंथकार है और मूल ग्रंथ है।
कोशिश कीजिए आप लोग इसको अपने से बनाने का। और दोस्तों आप लोग पूरा वीडियो देखिए और 100 क्वेश्चन इसको देखिए। इस, इसको ये वीडियो देखिएगा तो आपको बहुत ही फ़ायदा होगा, क्योंकि जो भी क्वेश्चन इसमें दिया हुआ है आप प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन मिलाइए और इसको मिलाइए, सेम आपका सिलेबस है, कोई भी अंतर आपको नहीं मिलेगा। तो कोशिश कीजिएगा पूरा देखिए और कम से कम कोशिश कीजिए कि 70 प्लस इसमें मंगाएं तो आपका 100% रिजल्ट हो जाएगा। 70 प्लस अगर आपका इसमें आ रहा है तो रिजल्ट आपका 100% हो जाएगा। नहीं आ रहा है तो मेहनत कीजिए, आ जाएगा। चलिए आप लोग इसका, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि वराहमिहिर जो है वह बृहद संहिता इनकी रचना है। उसके बाद विशाख दत्त, विशाख दत्त का है आपको देवकी देवी चंद्रगुप्त, विशाख दत्त का मूल ग्रंथ है देवी चंद्रगुप्त। वराहमिहिर का क्या है तो बृहद संहिता। और शूद्रक का क्या है तो मृच्छकटिकम। और बिल्हण का क्या है तो विक्रम विक्रमांक देवचरित। एक बार फिर पढ़ देते हैं। वराहमिहिर जो है वह बृहद संहिता इनके मूल ग्रंथ है। विशाख दत्त का है देवी चंद्रगुप्तम और शूद्रक का है मृच्छकटिकम और बिल्हण का है विक्रमांक देवचरित्र। आप लोग समझ गए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, वेदों के प्रख्यात टीकाकार सायन किनके शासनकाल के अधीन फले फूले? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी विजयनगर राजा। वेदों के प्रख्यात टीकाकार सायन विजयनगर राजा शासनकाल के अधीन फले फूले। विद्याधर के भाई जो थे वह सायन थे। किसके भाई थे? तो विद्याधर के। और विजयनगर राज्य की स्थापना जो हुआ था वह 1336 ईस्वी में हुआ था। कृष्णदेव राय, कृष्णदेव राय जो थे, कृष्ण देव राय जो थे वह विजयनगर साम्राज्य के महानतम शासक थे। और कृष्णदेव राय के दरबार में अष्ट दिग्गज, अष्ट, अष्ट दिग्गज, अष्ट दिग्गज जो थे वह कृष्णदेव राय के दरबार में अष्ट दिग्गज कहा जाता था। कृष्णदेव राय के दरबार में जो रहते थे उसको अष्ट दिग्गज कहा जाता था। अष्ट दिग्गज में अलासी पेड्डा सबसे महत्वपूर्ण थे, अलासी पेड्डा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, मुगल चित्रकला के विषय में कौन सा कथन सत्य है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी। युद्ध दृश्य, पशु पक्षी और प्राकृतिक दृश्य, दरबारी चित्रण। मुगल चित्रकला का स्वर्ण काल कहा जाता है आपको जहांगीर के काल को। जहांगीर के काल को कहा जाता है मुगल कला का स्वर्ण काल। चित्रकला विभाग की स्थापना अकबर द्वारा किया गया था। चित्रकला विभाग की स्थापना अकबर के द्वारा किया गया और जहांगीर ने आगा राजा के नेतृत्व में आगरा एक चित्रणशाला की स्थापना की। औरंगजेब जो था वह चित्रकला के विरोधी था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि निम्नलिखित में से किसने पूर्ण सुरक्षा का वचन कर शिवाजी को मुगल दरबार में उपस्थित होने के लिए राजी किया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, राजा जयसिंह। राजा जयसिंह ने पूर्ण सुरक्षा का वचन कर शिवाजी को मुगल दरबार में उपस्थित होने के लिए राजी किया। जून आपको जून सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में पुरंदर की संधि हुआ था। किसके बीच? तो शिवाजी और राजा जय सिंह के बीच। शिवाजी और राजा जय सिंह के बीच क्या हुआ था? पुरंदर की संधि जून सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में हुआ था। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, सूची एक और सूची दो को मिलान करना है और नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन करना है। क्लाइव है, बेंटिंक है, चार्ल्स मेटकॉफ है, कर्जन है। और सूची दो में दिया हुआ प्रेस पर से प्रतिबंध हटाना, बंग विभाजन, बंगाल में दोहरा शासन और अंग्रेजी शिक्षा। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि क्लाइव जो थे वह बंगाल में दोहरा शासन और बेंटिंक अंग्रेजी शिक्षा, चार्ल्स मेटकॉफ प्रेस पर से प्रतिबंध हटाना और कर्जन जो हो जाएगा बंग विभाजन। बंगाल में द्वैत शासन जो था वह सत्रह सौ पैंसठ से बहत्तर तक रहा। सात मार्च सात मार्च अठारह सौ पैंतीस को अंग्रेजी को राजभाषा बनाया गया और सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ पाँच को बंग विभाजन लागू हुआ और मेटकॉफ को भारत में समाचार पत्रों का मुक्तिदाता कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, विख्यात मुजफ्फरपुर हत्याओं के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आप लोग विचार कीजिए इसके बारे में।
इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि ऑप्शन एक, दो और तीन। वह बम जो श्रीमती पिंगल और उनकी पुत्री की गाड़ी पर फेंका गया था वस्तुतः मुजफ्फरपुर के जिला जज श्रीमान किंग्सफोर्ड के लिए अभिप्रेत था, यानी कि एक सही है। क्रांतिकारी श्रीमान किंग्सफोर्ड को मारना चाहते थे क्योंकि उन्होंने स्वदेशी सक्रियतावादियों को कठोर दंड दिए थे, यह भी सही है। खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चाकी को अपने कार्य के लिए दंड मृत्यु के रूप में भुगतना पड़ा, यह भी सही है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, 1911 ईस्वी में जब राजधानी कलकत्ता से दिल्ली लाने की घोषणा की गई उस समय भारत का वायसराय कौन था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, Lord Hardinge द्वितीय। उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में जब राजधानी कलकत्ता से दिल्ली लाने की घोषणा की गई उस समय भारत का वायसराय कौन था? तो लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय था। और बारह दिसंबर, बारह दिसंबर उन्नीस सौ ग्यारह को राजा जॉर्ज पंचम ने राजधानी परिवर्तन की घोषणा किया और उन्नीस सौ बारह ईस्वी में राजधानी परिवर्तन किया गया और उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी से दिल्ली के स्थान पर, दिल्ली के स्थान पर नई दिल्ली राजधानी बनाया गया। और अठारह सौ छप्पन ईस्वी में, अठारह सौ छप्पन ईस्वी में ग्रीष्मकालीन राजधानी शिमला को बनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, साइमन कमीशन के आने के विरुद्ध भारतीय जन आंदोलन क्यों हुआ? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Simon commission में कोई भी भारतीय सदस्य नहीं था। आठ नवंबर, आठ नवंबर उन्नीस सौ सत्ताईस को सात सदस्यीय भारतीय वैधानिक आयोग बनाया गया। इस आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो सर जॉन साइमन थे। कौन थे? तो सर जॉन साइमन थे। सर जॉन साइमन थे, इसलिए इसे साइमन आयोग भी कहा जाता है। और इस आयोग में सभी गोरा सदस्य थे, इसी कारण से इसे श्वेत आयोग भी कहते हैं। और उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी सर हरकोर्ट बटलर की अध्यक्षता में भारतीय शाही आयोग बनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, महाराष्ट्र में गणपति पर्व का शुभारंभ किया था। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बाल गंगाधर तिलक ने। महाराष्ट्र में गणपति पर्व का शुभारंभ बाल गंगाधर तिलक द्वारा किया गया। बाल गंगाधर तिलक द्वारा अठारह सौ तिरानवे ईस्वी से गणपति पर्व और अठारह सौ पंचानवे ईस्वी से शिवाजी उत्सव मनाना प्रारंभ किया। गणेश उत्सव महाराष्ट्र का मुख्य पर्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
कुचिपुड़ी के संदर्भ में निम्न में से कौन सा एक कथन असत्य है? कुचिपुड़ी के संदर्भ में कौन सा कथन एक असत्य है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, इसका मुख्य स्रोत विष्णु पुराण है, यही असत्य है। इसका नाम आंध्र प्रदेश के गांव कुचे कुचेलपुरम के नाम पर पड़ा है, सही है। इसके पात्र भगवत मेला कह, कहलाते हैं, ये भी सही है। इसमें पीतल की तस्तरी पर पैर रखकर नृत्य करने की परंपरा है, यह भी सही है। लेकिन ऑप्शन बी में जो दिया हुआ है यह कुचिपुड़ी शास्त्रीय नृत्य के संदर्भ में कि इसका मुख्य स्रोत विष्णु पुराण है, यह गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दौरान रॉलेट एक्ट ने किस कारण से सार्वजनिक रोष उत्पन्न हुआ? भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दौरान रॉलेट एक्ट ने किस कारण से सार्वजनिक रोष उत्पन्न किया? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इसने लोगों को बिना मुकदमा चलाए जेल भेजने के लिए अधिकृत किया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अच्छा, रॉलेट एक्ट कब हुआ था? तो रॉलेट एक्ट जो हुआ था वह आपको मार्च 1919 में लाया गया, जिसके द्वारा स्वतंत्रता का हनन हो रहा था। और छः अप्रैल, 6 अप्रैल 1919 से गांधी जी द्वारा रॉलेट एक्ट का व्यापक विरोध प्रारंभ किया गया और रॉलेट एक्ट के विरोध में गांधी जी, गांधी जी द्वारा चलाया गया अखिल भारतीय स्तर का भारत में प्रथम विरोध था। रॉलेट एक्ट को गांधी ने काला कानून कहा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, अठारह सौ चौवन ईस्वी की वुड विज्ञप्ति में अभिव्यक्त शिक्षा का लक्ष्य था। अठारह सौ चौवन ईस्वी की वुड विज्ञप्ति में अभिव्यक्त शिक्षा का लक्ष्य था। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, भारत की पाश्चात्य संस्कृति का प्रचार। बोर्ड ऑफ कंट्रोल का अध्यक्ष जो थे वह चार्ल्स वुड्स थे और अठारह सौ चौवन ईस्वी के वुड्स डिस्पैच को भारत में शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सही युग्म को चुनना है। एलोरा की गुफाएं हैं, महाबलीपुरम है, मीनाक्षी मंदिर है, खजुराहो है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि खजुराहो चंदेल। खजुराहो चंदेल सही युग्म है। खजुराहो जो है वह छतरपुर जिला में मध्य प्रदेश में अवस्थित है।
और खजुराहो में कंदरिया महादेव और चतुर्भुज मंदिर सबसे प्रसिद्ध है। महाबलीपुरम का मंदिर पल्लव वंश द्वारा बनाया गया था, ये राष्ट्रकूट दिया है, यह गलत है। और मीनाक्षी मंदिर जो है वह आपको पांड्य द्वारा बनाया गया था, ये पल्लव दिया हुआ है, ये गलती है। और एलोरा गुफा जो है यह शक दिया हुआ है, यहाँ पे राष्ट्रकूट है, एलोरा की गुफा है राष्ट्रकूट के द्वारा बनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि निम्नलिखित में से कौन सा सही है सूर्य से पृथ्वी की मध्य दूरी को। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, खगोलीय इकाई कहते हैं। सूर्य, सूर्य से पृथ्वी की मध्य दूरी को क्या कहते हैं? खगोलीय इकाई कहते हैं। पृथ्वी सूर्य से दूरी के अनुसार तीसरा ग्रह है। पृथ्वी से सूर्य की औसत दूरी जो है वह चौदह करोड़ चौदह करोड़ पंचानवे लाख और अंठानवे हजार अंठानवे हजार पाँच सौ किलोमीटर है, पाँच सौ किलोमीटर है पृथ्वी से सूर्य की औसत दूरी। पृथ्वी, पृथ्वी सूर्य से, पृथ्वी से सूर्य की निकटतम दूरी, पृथ्वी से सूर्य, पृथ्वी से सूर्य की निकटतम दूरी जो है वह चौदह दशमलव सात तीन करोड़ किलोमीटर है। और पृथ्वी से सूर्य की अधिकतम दूरी जो है वह पंद्रह दशमलव दो करोड़ किलोमीटर है। दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई क्या है? तो पारसेक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि पृथ्वी पर दो स्थानों की स्थिति के अनुदैर्ध्य का अंतर पंद्रह डिग्री है, तो स्थानीय समय में कितना अंतर होगा? इसका राइट आंसर आप लोग करना है। पृथ्वी पर दो स्थानों की स्थिति के अनुदैर्ध्य का अंतर पंद्रह डिग्री है, तो स्थानीय समय में कितना अंतर होगा? इसका राइट आंसर, इसका, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि अंतर एक घंटा का होगा। विश्व को चौबीस समय जोनों में विभाजित किया गया है और इन समय जोनों को जीएमटी और मानक समय में एक घंटे के अंतराल के आधार पर विभाजित किया गया है। प्रत्येक जोन पंद्रह डिग्री के बराबर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। समुद्र में घनत्व बढ़ता है तो ऐसे में इसका राइट आंसर करना है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि लवणता और गहराई दोनों बढ़ती है। समुद्र में घनत्व बढ़ता है तो ऐसे में लवणता और गहराई दोनों बढ़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
मैथ का क्वेश्चन है दोस्तों। आप लोग मेरा Telegram channel link में हम दे दिए हैं, इसका लिंक दे दिए हैं Telegram channel का डिस्क्रिप्शन में, आप लोग जाकर वहां से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। इसका पीडीएफ जो क्वेश्चन अभी हम करा रहे हैं इसका पीडीएफ हम लोग हम डाल देंगे एक दिन बाद, और आप लोग इसको डाउनलोड कर लीजिएगा, वहाँ से आप लोग मैथ बना लीजिएगा। हम इसका आंसर बता देते हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि तीन दिन, माफ़ कीजिएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, चार दिन। दो पाइप अकेले कार्य करते हुए एक टंकी को बयालीस घंटे और छप्पन घंटों में भर सकते हैं, जबकि तीसरा पाइप भरी हुई टंकी को बत्तीस घंटों में खाली कर सकता है। यदि तीनों पाइपों को तब समान समय पर चालू किया गया, जब टंकी खाली थी तो टंकी को पूरी तरह भरने में कितना समय लगा? तो इसका आंसर हो जाएगा चार दिन। अब आप लोगों को पीडीएफ मिल जाएगा, देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि निम्नलिखित में से कौन सा भारत की सर्वोच्च पर्वत शिखर है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Karakoram. Karakoram Bharat की सर्वोच्च पर्वत शिखर है। कंचनजंघा जो है, कंचनजंघा इसकी ऊंचाई पचासी सौ अंठानवे मीटर है। भारत की सबसे ऊंची चोटी एवरेस्ट है। नंगा पर्वत की ऊंचाई जो है वो आपको इक्यासी सौ छब्बीस मीटर है। कंचनजंघा में सबसे ऊंची चोटी है, कंचनजंघा में सबसे ऊंची चोटी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, Hussain Sagar झील कर्नाटक। हुसैन सागर झील जो है वह आंध्र प्रदेश में है। लोनार झील महाराष्ट्र सही है, लोकटक झील मणिपुर सही है, सांभर झील राजस्थान ये भी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किसानों से खेतों में कृषि कार्य करते समय मिट्टी में चूना मिलाने को कहा जाता है, यह किस लिए है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, चूना मिट्टी की अम्लीयता को घटाता है। जल जमाव से भूमि में अम्लीयता की मात्रा में वृद्धि होता है। अम्लीयता से भूमि की उर्वरकता शक्ति घटता है। भारत में भूमि की एक मुख्य समस्या जल जमाव है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, मध्य प्रदेश में कोरबा का महत्व है। मध्य प्रदेश में कोरबा का महत्व है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, एल्युमिनियम उद्योग के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, राजाजी राष्ट्रीय पार्क किस जानवर का प्राकृतिक आवास है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जंगली हाथी। राजाजी राष्ट्रीय पार्क किस जानवर का प्राकृतिक आवास है? तो जंगली हाथी। गिर नेशनल पार्क जो है वह शेर के लिए प्रसिद्ध है। गिर, गिर नेशनल पार्क जो है वह शेर के लिए प्रसिद्ध है। घाना पक्षी विहार जो है वह साइबेरिया क्रेन पक्षी के लिए प्रसिद्ध है और पेरियार अभ्यारण्य हाथी के लिए प्रसिद्ध है। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान जो है वह एक सींग वाला गेंडा के लिए प्रसिद्ध है। चलिए दोस्तों आप लोग समझ गए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, फ्लाई एश एक पर्यावरणीय प्रदूषक है जो उत्पन्न होती है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, तापीय शक्ति संयंत्रों द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, वियना सम्मेलन उन्नीस सौ बेरासी जो है ये आपका गलत है। विश्व पर्यावरण सम्मेलन स्टॉकहोम में हुआ था उन्नीस सौ बहत्तर में, सही है। पाँच जून से अठारह जून उन्नीस सौ बहत्तर में आयोजित किया गया था और पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस इसी समय से मनाया जाता है। प्रथम पृथ्वी सम्मेलन रियो डी जेनेरो में आयोजित किया गया और पेरिस जलवायु सम्मेलन जो है वह दो हज़ार पंद्रह ईस्वी में आयोजित हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मैथ का क्वेश्चन है, चक्रवृद्धि साधारण ब्याज से है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि nine point six percent. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, कार्डेमम पहाड़ियाँ जिनकी सीमाओं पर स्थित है वे हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, केरल एवं तमिलनाडु। कार्डेमम पहाड़ियाँ केरल और तमिलनाडु सीमाओं पर स्थित है। नीलगिरी पहाड़ी पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट का मिलान बिंदु है। अन्नामलाई पर्वत के दक्षिण में कार्डेमम की पहाड़ियाँ केरल में है। पालनी पहाड़ी पर कोडईकनाल स्थित है और सेवराई की पहाड़ी जो है वह तमिलनाडु में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, किसका उपयोग मिट्टी की लवणता एवं क्षारीयता की समस्या का दीर्घकालिक हल है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जिप्सम। अम्लीयता को दूर करने के लिए मृदा में चूना भी मिलाया जाता है। जिप्सम भारत में, राजस्थान में, भारत में कहाँ तो राजस्थान में अधिक पाया जाता है। अम्ल का पीएच मान जो होता है, अम्ल का पीएच मान जो होता है वह सात से कम होता है और क्षारीय का जो पीएच मान होता है वह सात से अधिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा खींची जाती है, इंटरनेशनल डेट लाइन। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, प्रशांत महासागर से होकर। अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा आर्कटिक सागर, चूंकि सागर बेरिंग स्ट्रेट और प्रशांत महासागर से गुजरती है। 180 डिग्री देशांतर को अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कहते हैं और बेरिंग जल संधि बेरिंग जल संधि अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के समानांतर स्थित है। दोस्तों ये मैथ के क्वेश्चन है, इसका आंसर हम बता देते हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, 16 दिन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पाटजोल क्या है? पाटजोल क्या है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कोंधारी वन प्रदेशों में पाई जाने वाली मिट्टी। पेडोलॉजी जो होता है वो मृदा का अध्ययन किया जाता है। काली मिट्टी को, काली मिट्टी को हम लोग कपासी मिट्टी कहते हैं। लवणीय, लवणीय और क्षारीय मिट्टी को रेह असर या कलर मिट्टी भी कहते हैं। और जैविक मिट्टी को क्या कहते हैं? जैविक मिट्टी को हम लोग पीट मिट्टी भी कहते हैं और पीट मिट्टी को हम लोग काली मिट्टी कहते हैं जो केरल में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने टेन आइडियोलॉजी नामक पुस्तक के तेलुगु संस्करण पर पढ़ी। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने टेन आइडियोलॉजी नामक पुस्तक के तेलुगु संस्करण पर पढ़ी परी भौजलालू परी भौजलालू का अनावरण किया। इस पुस्तक के लेखक कौन है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, S Jaipal Reddy. Next question देखते हैं, बैरोमीटर पठन में अचानक गिरावट हो जाने से निम्नलिखित में से कौन सी एक मौसमी दशा इंगित होती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, तूफानी मौसम। बैरोमीटर में द्रव धातु पारा का प्रयोग किया जाता है। बैरोमीटर का निर्माण सर्वप्रथम ई ई टोरिसेली ई टोरिसेली ने किया था। किसका? तो बैरोमीटर का निर्माण। वर्तमान में डिजिटल बैरोमीटर का प्रयोग किया जाता है, इसे एनेराइड बैरोमीटर कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, निम्नलिखित स्थलों और स्मारकों का विचार करना है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, चंपानेर पावागढ़ पुरातत्वीय उद्यान, छत्रपति शिवाजी रेलवे स्टेशन मुंबई, मामल्लपुरम तमिलनाडु, सूर्य मंदिर कोणार्क। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी।
यानी कि सब सही है। छत्रपति शिवाजी रेलवे स्टेशन का नाम पूर्व में विक्टोरिया रेलवे स्टेशन था। महाबलीपुरम मंदिर का रथ मन, रथ मंदिर नरसिंह ब्रह्मन प्रथम में है, नरसिंह ब्रह्मन प्रथम ने बनवाया था। और सूर्य मंदिर को ब्लैक पैगोडा भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय संविधान इनमें से किसका सर्वाधिक ऋणी है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उन्नीस सौ पैंतीस का भारत शासन अधिनियम। भारत शासन एक्ट से लगभग बहत्तर परसेंट अनुच्छेद भाग लिया गया है। भारत शासन अधिनियम के बाद सर्वाधिक ब्रिटेन से लिया गया है। ब्रिटेन के बाद सर्वाधिक किसी देश भारतीय संविधान में लिया गया है वह है अमेरिका। भारतीय संविधान में कई दे-, देशों की विशेषता का समावेश किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, भारत के, भारत के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसका राइट आंसर हो जाएगा, छोटा कर देते हैं, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी कि दो और तीन। यानी कि मुख्य चुनाव आयुक्त तो वही वेतन पाने का हकदार हैं जितना उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को दिया जाता है, सही है। और आपका तीसरा हो जाएगा कि मुख्य चुनाव आयुक्त को उच्चतम न्यायालय के किसी न्यायाधीश को हटाने के तरीके और कारणों के अतिरिक्त किसी कारण से उनको पद से नहीं हटाया जा सकता, ये भी सही है। यानी कि ऑप्शन दो और तीन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि भारत की संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज को सर्वप्रथम कब स्वीकार किया? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, एक ऐसी याचिका जो न्यायपालिका द्वारा जारी की जाती है तथा जिसमें कार्यपालिका से कहा जाता है कि वह कार्य करे उसे प्रदत्त शक्तियों के अंतर्गत करना चाहिए था, उस रिट को कहा जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मैंडेमस। न्यायपालिका द्वारा जारी की जाती है तथा जिसमें कार्यपालिका से कहा जाता है कि वह कार्य करे जो उसे प्रदत्त शक्तियों के अंतर्गत करना चाहिए। सरकारी पद पर आसीन पदाधिकारियों को कर्तव्य निर्वहन के लिए परमादेश आदेश जारी किया जाता है। अनुच्छेद बत्तीस के अधीन पांच रिट जारी किया जाता है। किस अनुच्छेद के अंतर्गत? तो अनुच्छेद बत्तीस के अंतर्गत पांच रिट जारी करने का अधिकार उच्चतम न्यायालय और अनुच्छेद दो सौ छब्बीस के अनुसार उच्च न्यायालय को पांच रिट जारी कर, कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
पंचायती राज व्यवस्था में शासन प्रणाली की संरचना क्या है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ग्राम, प्रखंड, जिला स्तर पर स्थानीय स्वशासन को त्रिस्तरीय संरचना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, भारत का संविधान स्पष्टतः प्रेस की आज़ादी की व्यवस्था नहीं करता है, किंतु यह आज़ादी अंतर्निहित है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि अनुच्छेद एक के अ में। भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक के अनुच्छेद 19 में छह प्रकार की स्वतंत्रता का उल्लेख है। अनुच्छेद 19 के अ में अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का उल्लेख है। उच्चतम न्यायालय ने यह माना कि वाक् एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता में भी प्रेस की स्वतंत्रता अंतर्निहित है। स्वतंत्रता के अधिकार से संपत्ति की स्वतंत्रता को हटाकर अनुच्छेद 300 के क के अंतर्गत, अनुच्छेद 300 के क के अंतर्गत संपत्ति के अधिकार को हटाकर एक कानूनी अधिकार बना, कानूनी अधिकार में रख दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। राजकोषीय घाटे का अर्थ है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सरकारी व्यय रिजर्व बैंकों के अतिरिक्त अन्य स्रोतों से उधारियां। यानी कि राजकोषीय घाटे का अर्थ है सरकारी व्यय रिजर्व बैंक के अतिरिक्त अन्य स्रोतों से उधारियां जो है राजकोषीय घाटे का अर्थ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदलकर क्या रखा गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, शिक्षा मंत्रालय। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, निम्नलिखित में से कौन सा अंतर्राष्ट्रीय संस्थान विभिन्न देशों को अल्पकालिक अल्पकालिक ऋण प्रदान करता है? निम्नलिखित में से कौन सा अंतर्राष्ट्रीय संस्थान विभिन्न देशों को अल्पकालीन ऋण प्रदान करता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ। आईएमएफ की स्थापना हुआ था 27 दिसंबर 1945 को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, सुमेलित करना है, युग्म सुमेलित करना है, संगठन है, मुख्यालय है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा अभिकरण न्यूयॉर्क है। यह आपका सुमेलित नहीं है, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा अभिकरण जो है वह आपको वियना में है। कहाँ है? तो वियना में है। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन कहाँ है? तो जिनेवा में है, सही है। अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन लंदन में है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष वाशिंगटन डीसी में है। लेकिन अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा अभिकरण कहाँ है? तो वियना में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
विदेशी व्यापार का भुगतान संबंधित है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, भुगतान संतुलन से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मैथ का क्वेश्चन है। आप लोग टेली आप लोग मेरे डिस्क्रिप्शन में जा कर के टेलीग्राम ज्वाइन कीजिए, वहाँ पे आप लोग को पीडीएफ मिल जाएगा। और दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करें दोस्तों, सपोर्ट करें, क्योंकि आप सपोर्ट करेंगे तो हम आपको और सारा वीडियो और सारा प्रैक्टिस सेट आपको उपलब्ध कराएंगे। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपका इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका आंसर। आपको पीडीएफ मिलेगा, वहाँ पे आप लोग इसको सॉल्व कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, जब धूप वर्षा की बूंदों पर गिरती है, जब धूप वर्षा की बूंदों पर गिरती है तो इंद्रधनुष बनता है। इसके लिए निम्नलिखित में से कौन सी भौतिक परिघटनाएं जिम्मेवार है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ये सभी, यानी कि परि परिक्षेपण, अपवर्तन और आंतरिक परावर्तन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, शुष्क सेल में निम्नलिखित में से किन विद्युत अपघट्यों के रूप में प्रयोग होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, ammonium chloride और जिंक क्लोराइड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, आकाश में इंद्रधनुष के रंगों का फैलाव मुख्यतः, इसका राइट आंसर करना है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सूर्य प्रकाश का विक्षेपण है। आकाश में इंद्रधनुष के रंगों का फैलाव क्या है? तो सूर्य के प्रकाश का विक्षेपण है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दो, चार और आठ ओम परिणामों वाले तीन प्रतिरोध समानांतर क्रम में जोड़े हैं, इस निकाय का तुल प्रतिरोध कितना होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि दो ओम से कम होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मैथ का क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, दो घंटे और तीस मिनट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, यानी कि सौ डिग्री सेंटीग्रेड पर भाप तथा सौ डिग्री सेंटीग्रेड पर उबलते जल में ऊष्मा की मात्रा एक समान होती है। इस और बर्फ की संगलन गुप्त ऊष्मा तथा जल की वाष्पन गुप्त ऊष्मा बराबर होती है और वातानुकूलन में कक्ष वायु में से वाष्पित कुंडली में ऊष्मा का निष्कर्षण होता है तथा द्रवणित कुंडली पर ऊष्मा का निरसन होता है। तो इसको देखना कि इसमें कौन सही है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि केवल तीन, यानी कि बर्फ की संगलन गुप्त ऊष्मा तथा जल की वाष्पन गुप्त ऊष्मा बराबर होती है। और दोनों ऑप्शन क्या है, तो गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
कठोर जल के गुणधर्म के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ऑप्शन एक और दो जो है वो सही है। यानी कि जल की अस्थायी कठोरता उसमें उपस्थित विलयन मैग्नीशियम और कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट के कारण होती है, सही है। जल की अस्थायी कठोरता उबालने से समाप्त की जा सकती है, ये भी सही है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, जब मृदु स्टील को उच्च तापमान पर गर्म किया जाता है और अचानक पानी में ठंडा किया जाता है तो वह कठोर तथा भंगुर हो जाता है, यह प्रक्रिया कहलाती है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कठोरीकरण यानी कि हार्डनिंग प्रक्रिया कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नहीं दोस्तों माफ़ कीजिएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि टेम्परिंग प्रक्रिया कहलाती है। क्या कहलाती है? तो टेम्परिंग। जब मृदु स्टील को उच्च ताप पर गर्म किया जाता है और अचानक पानी में ठंडा किया जाता है तो वह कठोर तथा भंगुर हो जाता है, यह प्रक्रिया टेम्परिंग कहलाती है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, हैलोजनों में सबसे अभिक्रियाशील है। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A fluorine. Fluorine जो है सबसे अभिक्रियाशील फ्लोरीन है। फ्लोरीन आवर्त सारणी का सर्वाधिक विद्युत ऋणात्मक तत्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संस्पर्श लेंस किससे बनाए जाते हैं, यानी कि कॉन्टैक्ट लेंस किससे बनाए जाते हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C leucite. Leucite से कॉन्टैक्ट लेंस बनाए जाते हैं। समांतर दो गोलीय पृष्ठों से घिरे हुए किसी अपवर्तक माध्यम को लेंस कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, निम्नलिखित में से कौन सा ईंधन न्यूनतम पर्यावरणीय प्रदूषण उत्पन्न करता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि हाइड्रोजन। हाइड्रोजन जो है न्यूनतम पर्यावरणीय प्रदूषण उत्पन्न करता है। हाइड्रोजन और ऑक्सीजन तरल अवस्था में क्रायोजेनिक ईंधन में प्रयोग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सामान्य नाम न्यूक्लियॉन किसके लिए है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, जीवाश्म की आयु कार्बन के दो समस्थानिकों के अनुपात का निर्धारण और मालूम की जा सकती है, वह समस्थानिक कौन से है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी कार्बन बारह और कार्बन चौदह। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यदि दूध को काफ़ी समय तक बिना ढके रखा जाए तो दूध खट्टा हो जाता है। यह निम्नलिखित में से किसके कारण होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, लैक्टिक अम्ल के कारण होता है। दूध से दही लैक, लैक्टिक वेस्ली बनता है और दूध को लैक्टिक वेस्ली लैक्टिक अम्ल बनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, अनाजों और तिलहनों के अनुपयुक्त रखरखाव और भंडारण के परिणाम स्वरूप आविषों का उत्पादन होता है जिन्हें अफ्लाटॉक्सिन के नाम से जाना जाता है, जो सामान्यतः भोजन बनाने की आम विधि द्वारा नष्ट नहीं होते। अफ्लाटॉक्सिन किसको द्वारा उत्पादित होते हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जीवाणु। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विटामिन बी बारह की कमी प्रणाली अरक्तता का कारण है। विटामिन बी बारह की कमी प्रणाली अरक्तता का कारक, कारक है। जंतु विटामिन बी बारह का संश्लेषण नहीं कर सकते। मानवों को अपना सारा विटामिन बी बारह अपने आहार से ही प्राप्त करना होता है। विटामिन बी बारह में कौन सा संकुलन धातु आयन होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, C O three plus यानी कि कोबाल्ट आयन। विटामिन बी बारह का रासायनिक नाम साइनोकोबालामिन है। विटामिन बी बारह की कमी से एनीमिया और पांडु रोग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, निम्नलिखित पोषक तत्वों में से किस एक का दुग्ध दुर्बल स्रोत है? निम्नलिखित पोषक तत्वों में से किस एक का दुग्ध दुर्बल स्रोत है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, vitamin C. Vitamin C का एक दुग्ध दुर्बल स्रोत है। लैक्टिक अम्ल दही में पाया जाता है। विटामिन सी का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक अम्ल है और विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पौधों में होने वाले क्रियाओं में से एक जो इनका तापमान कम कर सकती है होती है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, वाष्पोत्सर्जन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, राम मंदिर निर्माण के भव्य आयोजन पर भगवान राम के चित्र निम्न में से किस पर प्रदर्शित किए जाएंगे? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, Times Square. Next question देखते हैं। ऑक्सीजन की उपस्थिति में ग्लूकोज के कार्बन डाइऑक्साइड एवं जल में ऊर्जा निर्मुक्त होने के साथ पूर्ण रूपांतरण होने को कहते हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, वायु श्वसन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सुमेलित करना है आपको सूची एक और सूची दो को। अस्त्र, धनुष, त्रिशूल और आकाश, इसकी मारक क्षमता दिया हुआ कितनी है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि ए का चार हो जाएगा। अस्त्र दस से पच्चीस किलोमीटर तक, धनुष जो हो जाएगा एक सौ पचास किलोमीटर तक, त्रिशूल जो हो जाएगा वो नौ किलोमीटर तक और आकाश जो हो जाएगा आपको पच्चीस किलोमीटर तक। अस्त्र हवा से हवा में मार करने वाला मध्य दूरी का प्रक्षेपास्त्र है, जमीन से जमीन पर मार करने वाला प्रक्षेपास्त्र धनुष है, त्रिशूल सतह से हवा में मार करने वाला प्रक्षेपास्त्र है और आकाश सतह से हवा में मार करने वाला प्रक्षेपास्त्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसरो द्वारा स्थापित लिक्विड प्रोपल्शन सिस्टम सेंटर स्थित है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए महेंद्रगिरी यानी कि तमिलनाडु में। इसरो द्वारा स्थापित लिक्विड प्रोपल्शन सिस्टम सेंटर कहाँ है? तो महेंद्रगिरी तमिलनाडु में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। साफ्टा का पूर्ण रूप है। साफ्टा का पूर्ण रूप है। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A South Asian preferential trade agreement. माफ कीजिएगा दोस्तों, साफ्टा का पूर्ण रूप जो है इसमें नहीं दिया हुआ है। इसका राइट आंसर हम बता देते हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा, साफ्टा का पूरा नाम हो जाएगा आपको South Asian preferential preferential trade trade agreement agreement यानी कि साफ्टा का पूर्ण रूप इसमें नहीं दिया हुआ है, उपरोक्त में से कोई नहीं। साफ्टा का पूर्ण रूप हो जाएगा South Asian preferential trade agreement. Next question देखते हैं। मैपल लीफ का देश के नाम से जाना जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी कनाडा। दोस्तों आप लोग कोशिश कीजिएगा सौ तक क्वेश्चन पूरा वीडियो देखें, सौ तक क्वेश्चन बनाएं। और आप अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लें, दोस्तों में इसे शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसे लाइक करें। क्वेश्चन था आपका कि मैपल लीफ का देश के नाम से जाना जाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C Canada. Next question देखते हैं।
गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर की रचना को भारत के अलावा किस देश का राष्ट्रगान स्वीकार किया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बांग्लादेश। गुरुदेव की उपाधि महात्मा गांधी द्वारा दिया गया और गोरा रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा रचित उपन्यास है और राष्ट्रीय गीत उन्नीस सौ ग्यारह के कांग्रेस अधिवेशन में सर्वप्रथम कलकत्ता में गाया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी आठ डिग्री चैनल भारत एवं मालदीव जो है वह सही नहीं है। आठ डिग्री जो चैनल है वह आपको मालदीव एवं मिनिकाय, मालदीव और मिनिकाय के मध्य है। मैकमोहन भारत और चीन सही है। मैकमोहन रेखा भारत और चीन सही है। रेड क्लिफ रेखा भारत और पाकिस्तान सही है। डुरंड रेखा पाकिस्तान एवं अफगानिस्तान सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चाबहार बंदरगाह परियोजना भारत और किस देश में विकसित की गई है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B Iran. Next question देखते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी एक और दो दोनों। विश्व का सबसे बड़ा द्वीप ग्रीनलैंड है, सही है, और ग्रीनलैंड डेनमार्क के अधीन एक स्वायत्त क्षेत्र है, ये भी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मिलान करना है, कौन सुमेलित नहीं है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी विश्व तंबाकू निषेध दिवस जो 22 मार्च दिया हुआ है, तो ये गलत है, ये आपका हो जाएगा 31 मई। विश्व जनसंख्या दिवस ग्यारह जुलाई सही है, विश्व वानिकी दिवस 21 मार्च सही है और विश्व पर्यावरण दिवस 5 जून सही है। विश्व तंबाकू निषेध दिवस 31 मई होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पटाना नामक उष्णकटिबंधीय घास के मैदान निम्न में से किस देश में पाए जाते हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C Sri Lanka. Next question देखते हैं। ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड संबंधित है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी प्रौढ़ शिक्षा से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय उपमहाद्वीप में बोले जाने वाली भाषाओं में बोलने वालों की सर्वाधिक संख्या के आधार पर हिंदी के बाद किसका नंबर आता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B Bangla. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, निम्नलिखित धार्मिक समुदाय में से कौन सा समुदाय कैवल्य का अभ्यास करता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी जैन। जैन धर्म का मुख्य उद्देश्य केवल प्राप्त करना है। जैन धर्म सनातन धर्म के बाद सबसे प्राचीनतम धर्म है। त्रिपिटक जो है वो बौद्ध धर्म में मुख्यतः साहित्य को कहते हैं। केवल जो होता है वह परम ज्ञान को कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, ऑल इंडिया रेडियो ने संस्कृत में अपने पहले समाचार पत्रिका कार्यक्रम का प्रसारण किस रूप में शुरू किया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, संस्कृत साप्ताहिकी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस राज्य या संघ राज्य क्षेत्र में जरवा जनजाति रहती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अंडमान तथा निकोबार द्वीप समूह। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, Getting competitive a practitioner guide for India नामक पुस्तक के लेखक कौन है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, R C Bhargava. Next question देखते हैं, दिल्ली की राजगद्दी पर बैठने वाला पहला बिहार से जुड़ा शासक था। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, Sher Shah Suri. Sher Shah Suri Sasaram के जागीर के प्रबंधन के रूप में सर्वप्रथम प्रसिद्धता प्राप्त की थी। मोहम्मद शाह वाहरी नुहानी के पुत्र जलाल खां के संरक्षक भी शेरशाह थे। शेरशाह चौसा और बिलग्राम के युद्ध में विजय प्राप्त कर दिल्ली के शासक बना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, बिहार पंचायती राज अधिनियम के अनुसार ग्राम पंचायत का कोई सदस्य हस्तलिखित आवेदन मुखिया को समर्पित कर त्यागपत्र दे सकता है। आवेदन समर्पित करने के कितने दिनों के बाद त्यागपत्र प्रभावी माना जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सात दिनों के बाद। बिहार पंचायती राज अधिनियम 2006 पारित किया गया। पंचायती राज में 50% महिलाओं को इसके द्वारा सर्वप्रथम बिहार में आरक्षण दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, भारत के किस राज्य में स्थित देहिंग पटकाई वन जीवन अभ्यारण्य को राष्ट्रीय उद्यान में अपग्रेड किया जा रहा है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, असम। तो दोस्तों ये थे बिहार एसआई और इन्फोर्समेंट एसआई जो प्री एग्जाम होने वाला है 2020 में, उसका प्रैक्टिस सेट नंबर थ्री। अगर आपने इससे पहले दो प्रैक्टिस हम करा चुके हैं, नहीं देखे हैं, तो मेरे वीडियो में जा कर के आप प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। और आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लें और इसे लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें फेसबुक, व्हाट्सअप, टेलीग्राम के माध्यम से, और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें, क्योंकि जो भी मैं वीडियो डालूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको पहले प्राप्त होगा। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि आप लोग पूरा वीडियो देखिएगा और सौ क्वेश्चन पूरा देखिएगा और इसमें कोशिश कीजिएगा सत्तर प्लस लाने का। सत्तर से अगर कम आ रहा है तो मेहनत करना पड़ेगा आप लोग को, मेहनत कीजिए, यानी कि कंपटीशन अब बहुत ही हार्ड हो गया है, तो कोशिश कीजिए कि सत्तर प्लस लाएं। और अगर आपको मेरे वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ प्राप्त करने के लिए डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दिया जाएगा, उसमें आप जा कर के टेलीग्राम पे जुड़ करके आप लोग पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।